Hello guys, welcome back to our channel Zero to Infinity आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी Snapchat आप में प्रॉब्लम आ रही है कि दिखार आप वाज अने पर टूब ओपन दे कैमरा तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें आज की वीडियो में पताऊंगा तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल Zero to Infinity को सब्सक्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे बहले हमें क्या करना है हमें अपने डिवाइस की सैटिंग है उसको open कर लेना है तो setting open करने के बाद हमें श्क्रॉल डाउन करने तो setting में जैसे मैं श्क्रॉल डाउन करूंगा यहां पर एक options देखेगा ऐप तो इस पर klik करने आपको इस पर klik करने के बाद यहां पर 4-5 आपको feature देखेंगे तो यहां से आपको simply select करलेने है manage apps पे तो जैसे manage apps पे मैं click करूँगा तो manage apps पे click करने के बाद हमें क्या करना है हमें हमें यहां पे search कर लेना है काइन master को यहां फिर यह ओभी app है हमारा जिसमें problem आ रही है उसको अपने यहां से आपको search कर लेना है तो फिलाल मैं अपने app को open कर लेता हूँ जस app में problem हा रही है open करने के बाद उसकी storage पर जाना है तो storage पर जाने के बाद storage का clear कैश कर हमें यहाँ पर सारी permission जो भी है different types की सारी permission enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है तो सारी permission enable करने के बाद हमें जाना है other permission पे तो other permission पे भी हमें क्या करना है one by one सारी permission enable कर देनी है सारी permission enable करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और एक option देखेगा निच्छे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा restrict data usage का तो हमें क्या करना है इस पर हमें click करना है और इसमें wifi और mobile data आपको देखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको own कर लेना है और ध्यान रखना है इनको अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें निच्छे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर click करना है इस पर click करने के बाद एक पर अपने app को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक पर अपने device को restart किजेगा restart करने के बाद 5 मिनिट बेट किजेगा और 5 मिनिट बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative साबित होई होगी